Hello viewers, welcome to my psychology class KB Thind class. और आज की क्लास में हम चर्चा करने वाले हैं स्मृति यानी कि मेमोरी की। तो शुरू करते हैं आज की क्लास। सबसे पहले हम स्मृति के अर्थ को समझ लेते हैं। स्मृति वह मानसिक प्रक्रिया है जिसके द्वारा हम अपने भूतकालीन अनुभवों को वर्तमान चेतना में लाते हैं। यानी स्मृति एक मानसिक प्रक्रिया है और इस मानसिक प्रक्रिया के द्वारा हम अपने पास्ट एक्सपीरियंसेस को वर्तमान चेतना में, अपने चेतना के केंद्र में लाते हैं। भूतकालीन अनुभव यानी पूर्व में हमने जो कुछ भी अनुभव किया है, जो कुछ भी सीखा, समझा, सुना या देखा है, उनको हम जब अपने वर्तमान में अपने चेतना के केंद्र में लाते हैं तो उसे स्मृति कहते हैं। स्मृति में केवल हम अपने पास्ट एक्सपीरियंसेस को याद ही नहीं करते, बल्कि जो हमारे पास्ट एक्सपीरियंसेस या जो कुछ भी हमने पहले सीखा होता है उनको अपने मस्तिष्क में इकट्ठा करके भी रखते हैं, एकत्र करके रखते हैं। अब हम स्मृति की परिभाषाओं को देख लेते हैं। सबसे पहले वुडवर्थ की परिभाषा, जो कि एक बहुत ही सरल परिभाषा है। वुडवर्थ कहते हैं कि विगत समय में सीखी हुई बातों को याद करना स्मृति है। विगत समय में यानी पुराने समय में, पूर्व समय में जो भी हमने बातें सीखी हैं, उन सीखी हुई बातों को याद करना ही स्मृति है। मैकडूगल के अनुसार घटनाओं के की उस रूप में कल्पना करना जिस प्रकार भूतकाल में उनका अनुभव किया गया और उन्हें अपने ही अनुभव के रूप में पहचानना स्मृति है। मैकडूगल कहते हैं कि घटनाओं को उस रूप में कल्पना करना, कल्पना करना यानी सोचना, तो किस रूप में कल्पना करना कि जिस प्रकार वे भूतकाल में अनुभव की गई हैं, यानी पूर्व में हमने घटनाओं का जिस भी रूप में एक्सपीरियंस किया है, अनुभव किया है, उनको उसी रूप में कल्पना करना स्मृति है। और साथ ही साथ न केवल हम उन घटनाओं की कल्पना करते हैं बल्कि उन्हें हम पहचानते भी हैं कि ये हमारी ही अनुभव या हमारी ही कल्पना है। स्टाउट के अनुसार स्मृति एक आदर्श पुनरावृत्ति है। स्टाउट स्मृति को पुनरावृत्ति मानते हैं। पुनरावृत्ति यानी जो कुछ भी हमने सीखा है उसको रिपीट करना, मस्तिष्क में उसको रिवाइज करना, पुनरावृत्ति करना, जिसमें अनुभव की वस्तुएं यथासंभव मूल घटना के क्रम में और ढंग से पुनर्स्थापित होती हैं। जिसमें अनुभव की वस्तुएं यानी जिन भी उद्दीपकों का हमने अनुभव किया है वे सभी वस्तुएं मूल घटना के क्रम में यानी जिस प्रकार से वे हमारे अतीत में घटित हुई हैं उसी प्रकार से उन्हें याद करना, उनकी पुनरावृत्ति करना क्या है? स्मृति है। लेकिन ये ज़रूरी नहीं है कि जो मूल घटना है ठीक उसी तरीके से आप उस घटना की पुनरावृत्ति करें, बल्कि कई बार उस घटना का पुनर्स्थापना होती है, यानी उसमें हम कुछ न कुछ हेर फेर कर देते हैं या घटनाएँ जो होती हैं वो फिर से उसमें कुछ नई चीज़ें जोड़ देते हैं या कुछ चीज़ें घटा देते हैं। तो इस प्रकार से जो मूल घटना होती है उसको पुनर्स्थापित करना और पुनरावृत्ति करना स्मृति है। स्मृति के तत्व या अंग। स्मृति के चार तत्व या अंग होते हैं: सीखना, धारणा, प्रत्यास्मरण या पुनः स्मरण और प्रतिभिज्ञा या पहचान। अब इनका हम एक एक करके अध्ययन करते हैं कि ये होते क्या हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं सीखना यानी कि लर्निंग की। सीखना स्मृति का सबसे पहला तत्व होता है, क्योंकि बिना सीखे स्मृति हो ही नहीं सकती। जिस चीज़ को हमने सीखा है उसी को तो हम याद करेंगे। जिस घटना को हमने घटित होते हुए नहीं देखा या जिन चीज़ों को हमने पूर्व में सीखा ही नहीं, उनको हम याद नहीं कर सकते। तो सीखने के अभाव में स्मृति की प्रक्रिया नहीं हो सकती। जिन चीज़ों को हम पूर्व में सीखते हैं उन्हीं अनुभवों या सीखी हुई बातों को वर्तमान चेतना में लेके आना स्मृति कहलाता है। धारणा यानी कि रिटेंशन। सीखने के बाद सेकंड जो तत्व आता है, दूसरा तत्व आता है, वो है धारणा। तो सीखने के बाद धारणा की प्रक्रिया होती है। जब हम किसी विषय को सीखते हैं, सीखने के दौरान हमारे मस्तिष्क में वो विषय स्मृति चिन्हों के रूप में अंकित हो जाता है और मस्तिष्क में जो स्मृति चिन्हों के रूप में ये विषय या उद्दीपक या घटना अंकित होती है, उसी को यानी मस्तिष्क में अंकित होने को ही धारणा कहा जाता है। जिस विषय की धारणा जितनी ज़्यादा प्रबल होती है उसकी स्मृति भी उतनी ही अच्छी होती है। धारणा शक्ति जो होती है वो अलग-अलग लोगों में अलग-अलग होती है। कुछ लोगों की धारण क्षमता ज़्यादा होती है, उनकी स्मृति भी अच्छी होती है, और जिनकी धारण क्षमता कम होती है उनकी स्मृति भी कमज़ोर होती है। पुनः स्मरण या प्रत्यास्मरण यानी कि रिकॉल, जो कुछ भी हम पूर्व में अनुभव करते हैं या पूर्व में सीखे हुई बातें जो होती हैं उनको पुनः स्मृति पटल पर लेकर आना पुनः स्मरण कहलाता है, रिकॉल कहलाता है। यानी जो कुछ भी हमने सीखा है उसको हम उसी तरीके से याद कर लेते हैं, वो कहलाता है पुनः स्मरण यानी कि रिकॉल।
प्रतिभिज्ञा या पहचान, रिकॉग्निशन, ये स्मृति का चौथा तत्व है। जो कुछ भी हम रिकॉल नहीं कर पाते हैं, ज़रूरी नहीं है कि जो कुछ भी हमने सीखा हो और वो हमारे मस्तिष्क में धारण हो, लेकिन हम उसको रिकॉल भी कर पाएँ, यानी उसको पुनः स्मरण भी कर पाएँ। कभी-कभी ऐसा होता है कि हम पुनः स्मरण करने में असमर्थ होते हैं, लेकिन फिर भी हम उस घटना, उस सीखी हुई बात को पहचान लेते हैं। तो ये जो सीखा हुआ विषय या घटना या पूर्व अनुभव होते हैं, इनको पहचानना प्रतिभिज्ञा कहलाता है। अब हम बात करते हैं अच्छी स्मृति की विशेषताओं की, यानी कि अच्छी स्मृति के लक्षण क्या-क्या हैं। सबसे पहला लक्षण है तीव्र गति से सीखना। चूँकि अधिगम यानी कि सीखना स्मृति का पहला तत्व है, इसी से रिलेटेड है हमारा पहला लक्षण। यदि सीखने की प्रक्रिया तीव्र गति से होती है, स्मृति जो होती है वो उत्तम होती है। यानी कि जिस व्यक्ति की स्मृति अच्छी होगी वो किसी भी विषय को, किसी विषय सामग्री को बहुत शीघ्रता से सीख लेगा, यानी जल्दी सीख लेगा। दूसरी विशेषता है या लक्षण है स्थायी धारणा। अच्छी स्मृति के लिए प्रबल धारणा का होना ज़रूरी है। जिन व्यक्तियों की स्मृति अच्छी होती है वो व्यक्तियों की धारणा शक्ति भी उतनी ही प्रबल और स्थायी होती है। वो किसी चीज़ को एक बार मस्तिष्क में धारित कर लेते हैं तो भूलते नहीं हैं। उत्पादकता या उपादेयता। उत्पादकता से तात्पर्य है कि जब हमें ज़रूरत हो तो सीखी हुई सामग्री हमें याद आ जाए, यानी आवश्यकता पड़ने पर सीखी हुई विषय सामग्री का याद आ जाना उत्पादकता कहलाता है। हमने कोई चीज़ सीखी और जब हमें ज़रूरत पड़े या जब हमें उसकी आवश्यकता है तो वो हमें याद ही ना आए, तो ऐसे स्मृति को अच्छी स्मृति नहीं कहा जाएगा। तो ज़रूरी है कि जब हमें ज़रूरत हो, जैसे हमने एग्ज़ामिनेशन के लिए तैयारी की, लेकिन हम एग्ज़ामिनेशन रूम में, एग्ज़ामिनेशन हॉल में जब हमें क्वेश्चन का आंसर लिखना है तब हमें वो आंसर याद ही नहीं आ रहा, तो ऐसी स्मृति अच्छी नहीं कहलाएगी। उत्पादकता या उपादेयता से यही अर्थ है। यथावत पुनः स्मरण, जो भी हमने सीखा है या जो भी हमारे पूर्व अनुभव हैं उनको जैसा हमने सीखा है या जैसा हमने अनुभव किया है वैसा का वैसा पुनः स्मरण कर लेना, यानी रिकॉल कर लेना अच्छी स्मृति का लक्षण है। स्पष्ट एवं शीघ्र पहचान, अच्छी स्मृति वही कही जाएगी जिसमें जो भी विषय सामग्री हमने सीखी है या जो हमारे पास्ट एक्सपीरियंसेस हैं उनकी स्पष्ट पहचान हो सके, यानी हम जल्दी पहचान लें। जैसे हमने अगर किसी व्यक्ति को पहले देखा है और वो व्यक्ति हमारे अगर सामने आ जाए तो हम उसे झट से पहचान लें कि ये वो व्यक्ति है। लेकिन अगर हम ऐसा नहीं कर पाते तो हमारी स्मृति अच्छी नहीं कहलाएगी। व्यर्थ की बातों का विस्मरण। जी हाँ, स्मरण ही नहीं विस्मरण भी अच्छी स्मृति का लक्षण है। क्यों? क्योंकि एक अच्छी स्मृति के लिए जो हमारे लिए व्यर्थ की बातें हैं, जिनकी हमारे लिए कोई उपयोगिता नहीं है, ऐसी बातों को भूल जाना यानी विस्मरण कर देना आवश्यक होता है। तो जब व्यर्थ की बातें हमारे मस्तिष्क से भूल जाएंगे हम, यानी विस्मृत हो जाएंगी, तो जो हमारे लिए उपयोगी बातें हैं, आवश्यक बातें हैं और जो हमारे लिए सार्थक बातें हैं, उन्हीं को याद रखेंगे। तो इससे हमारा मस्तिष्क जो है वो स्वस्थ रहेगा। तो ये थी अच्छी स्मृति के लक्षण। आज के इस वीडियो में हमने स्मृति, उसके अर्थ, परिभाषा, उसके तत्वों को समझा और साथ ही अच्छी स्मृति के क्या लक्षण होते हैं उनको भी जाना। तो आज का ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा, और अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन प्रेस कीजिए, लाइक कीजिए और शेयर कीजिए। धन्यवाद।